Hello student, welcome back to Humanities Adda247। This is Anita Sharma और आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत स्पेशल, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करने वाले, बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा डिस्कस करने वाले हैं। बहुत सारे बच्चे अभी भी ये सोचकर बैठे हैं कि यार अब तो हमारा सीयूईटी का एग्जाम जो है बहुत ज्यादा पास आ गया है, या बोर्ड एग्जाम के बाद सोचकर बैठे थे कि बोर्ड एग्जाम के बाद ही हमें सीयूईटी की प्रिपरेशन जो है वो स्टार्ट करेंगे ना, तो अब तो बोर्ड एग्जाम भी निकल गए। अब यहाँ पर बच्चों के मैं पहले ही कह रही थी कि बच्चे बहुत दिन कम रह जाएंगे आपके सीयूईटी जैसे बड़े एग्जाम को क्रैक करने के लिए, उस हिसाब की हमें स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी, तो आप अभी से तैयारी शुरू कर दीजिए। लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो कि ये चाह रहे थे कि हम बोर्ड एग्जाम के बाद अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करेंगे। तो अब वो टाइम आ गया है जब आप अपनी प्रिपरेशन सीयूईटी के प्रिपरेशन को जो है वो आप बहुत अच्छी तरीके से करेंगे, जिसके बिहाफ पर आप सीयूईटी में एक अच्छा स्कोर पाओगे और उसी अच्छे स्कोर के हिसाब से आप अपने ड्रीम यूनिवर्सिटी के बेस्ट कॉलेज में आप एडमिशन पाओगे। तो बहुत सारे बच्चों का ये कंसर्न होता है कि मैडम अब इतने दिन कम रह गए हैं ना, बहुत ही कम दिन रह गए हैं, तो क्या हम इन कम दिनों में अपने सीयूईटी जैसे बड़े एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं? तो मेरा मेरा जो जवाब होगा बिल्कुल हाँ, कर सकते हैं। तो कैसे कर सकते हैं? देखो बच्चे, एक एक बहुत ही सुंदर सा ब्यूटीफुल सा मोटिवेशनल कोट है आपके लिए, क्या कि मुश्किल नहीं है कुछ भी दुनिया में, तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब भी हकीकत में बदलेंगे, तू जरा कोशिश तो कर। तो अगर आपने ये ठाना हुआ है कि इन 30 डेज के अंदर मैं सीयूईटी जैसे बड़े एग्जाम को क्रैक कर सकता हूं, तो बच्चे यकीन मानिए दुनिया की ऐसी कोई ताकत नहीं होती जो आपको आपकी मंजिल से दूर कर सके और आपको आपकी मंजिल ना मिले, है ना। तो बस उसके लिए आपको कोशिश करनी पड़ेगी, और कहते हैं ना कि कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बात करना चाहूंगी कि किस तरीके से हमें किसी भी, जब हम एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं, बहुत अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं और उस अच्छे मार्क्स से हम अपने करियर की शुरुआत बहुत अच्छे से कर सकते हैं, तो सबसे पहले हमें उस एग्जाम के पैटर्न के बारे में पता होना चाहिए, है ना, कि एग्जाम का पैटर्न कैसा होता है, राइट। लाइक क्वेश्चन पेपर कैसे आते हैं, कितने मार्क्स से क्वेश्चन आते हैं, किस चैप्टर में ज्यादा, किस चैप्टर से ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इस तरह की जो हमें एक एक ओवरव्यू मिलता है ना, तो वो हमें एग्जाम पैटर्न से पता चल जाता है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले एग्जाम का ये जो पैटर्न होता है हम सीयूईटी के लिए ये समझते हैं। तो सीयूईटी में बच्चे अगर मैं डोमेन्स की बात करूं, अगर मैं आर्ट्स डोमेन की बात करूं, तो उसमें क्या होता है, उसमें आपके जो आ, क्वेश्चन पेपर का पैटर्न होता है वो इस तरीके से होता है कि आपको 50 क्वेश्चंस टोटल दिए जाते हैं, इसमें से 40 क्वेश्चंस ही आपको अटेम्प्ट करने होंगे। अब बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको जो है इतने अच्छे से कंसेप्ट क्लियर होते हैं कि 50-50 कर देते हैं ना, 50 के 50 उनको आ जाते हैं, लेकिन वो कहते हैं कि अगर हमारा एक गलत हो गया तो हो सकता है दूसरे पर हमारे मार्क्स मिल जाए। तो बच्चे ये गलत है, आपको क्या करना है, आपके ऊपर वाले 40 जो क्वेश्चन होंगे आपको उन्हीं के ही मार्क्स मिलेंगे, आपको बाकी के नहीं मिलेंगे। तो टोटल कहने का मतलब ये कि 50 क्वेश्चंस में से आपको 40 क्वेश्चंस जो बहुत अच्छे से आते हैं आप उन्हीं को कीजिएगा, टेन, टेन क्वेश्चन को आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद 5 मार्क्स जो है हर एक क्वेश्चन कैरी करेगा आपके 5 मार्क्स। ये याद रखना, इसमें एक नेगेटिव मार्किंग है, अगर आपने गलती से भी गलत ऑप्शन पर टिक कर दिया, ठीक है, या फिर सर्कल फिल कर दिया, तो इसमें आपके 1 मार्क्स जो माइनस वन है, नेगेटिव मार्किंग है, वो आपके यानी कि 6 मार्क्स पूरे पूरे पूरी तरीके से कट जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद आपका टोटल जो मार्क्स होता है वो आपका 200 है और इसमें आपको 45 मिनट्स मिलेगी आपको 40 क्वेश्चन को सॉल्व करने हैं।
जिसमें आपके सोर्स बेस्ड क्वेश्चन भी होते हैं, तो ये टाइम कंज्यूमिंग होते हैं ना। तो इसमें आपको एक अपनी रीडिंग हैबिट भी डालनी होगी और एक्यूरेसी स्पीड भी बढ़ानी होगी और अपनी एक्यूरेसी पर भी ध्यान देना होगा। अब ये तो क्या था, सीयूईटी का एग्जाम पैटर्न था, जो मुझे लगता है कि आपको सबके समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पर बात करते हैं सिलेबस की। तो सबसे पहले हमने एग्जाम पैटर्न जान लिया, फिर उसके बाद बात आती है क्या, सिलेबस को जानने की, है ना। तो किसी भी एग्जाम में बच्चे जाने से पहले हमें उसका सिलेबस पता होना चाहिए। सिलेबस के अकॉर्डिंग ही फिर सारी चीजें होती हैं, राइट। तो सिलेबस के अकॉर्डिंग जब हम अपना स्ट्रेटेजी प्लान बनाएंगे तो उस तरीके से बनाएंगे ताकि एग्जाम से पहले हम वो सारी चीजें कवर कर सके, वो सारा पूरा का पूरा सिलेबस जिसमें हर टॉपिक को क्लियर करेंगे तो वो सारा का सारा सिलेबस में आपका आ जाएगा। सीयूईटी जैसे एग्जाम में सिलेबस को कवर करना है ये बहुत ज्यादा जरूरी है और इसमें सिर्फ और सिर्फ क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी ही फॉलो करनी है। क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी फॉलो करनी है। बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज होता है कि मैडम हमें नाइन टेंथ इलेवन इलेवंथ का भी करना है, तो बिल्कुल नहीं करना है, सिर्फ और सिर्फ क्लास ट्वेल्थ की एनसीईआरटी का सिलेबस ही आपको पूरा करना है। एक चीज और बता देना चाहती हूँ, इसी सिलेबस के अंदर जो आपके डिलीटेड पोर्शन है, यानी कि जो डिलीटेड चैप्टर्स है, आपको वो भी करने पड़ेंगे, राइट, वो भी करने पड़ेंगे। तो यहाँ आपका जो सिलेबस है सीयूईटी का, आप उसकी मेन वेबसाइट पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। और वैसे मैंने बता भी दिया है कि पूरा का पूरा जो आपके न्यू एनसीईआरटी में जो चैप्टर्स दिए हुए हैं वो न्यू एनसीईआरटी बोर्ड के हिसाब से है, लेकिन अगर आपके वो तीन चैप्टर्स कटे हुए, जैसे अगर मैं हिस्ट्री की बात करूं, पॉलिटी की बात करूं, ज्योग्राफी की बात करूं, तो उसमें से कुछ चैप्टर डिलीटेड है, लेकिन वो सीयूईटी के लिए आपको प्रिपेयर करने हैं। क्लियर है? तो ये पूरा का पूरा सिलेबस आपको क्लियर करना होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्रिएट अ स्टडी प्लान। पूरा सिलेबस कवर करने के लिए हमें क्या एक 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 बहुत ही जबरदस्त तरीके से अपना एक स्ट्रेटजी प्लान बनाना होगा, टाइम टेबल बनाना होगा, एक शेड्यूल बनाना होगा। उसी शेड्यूल के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, उसी शेड्यूल के अकॉर्डिंग हम अपने प्लान को एग्जीक्यूट करेंगे, यानी कि उसी पर हम काम करेंगे। तो बच्चे प्लान कहते हैं ना कि जब तक हमारा प्लान, हम प्लान के अकॉर्डिंग नहीं चलते हैं तो चीजें गड़बड़ा जाती हैं। तो जैसे जैसे हम प्लान बनाएंगे कि पहले हमें ये करना है, उसके बाद ये करना है, उसके बाद ये करना है, तो फिर हम धीरे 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 एक एक करके अपनी सफलता की सीढ़ियां पार करते रहेंगे। अब चाहते हैं हम कि नेक्स्ट पर फोकस करें, तो फोकस ऑल इंपॉर्टेंट टॉपिक। तो बच्चे हमें ये पता होता है कि अभी जो है हमारा हार्ड वर्क का टाइम नहीं है, अभी हमारे पास स्मार्ट वर्क करने का टाइम है ना। स्मार्ट वर्क आप जानते हो ना कि कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना, कम टाइम में ज्यादा से ज्यादा अच्छे से तैयारी करना, तो अभी हमें उस पर काम करना है। तो इसमें क्या आ जाएगा, हमें वही चीज पढ़नी है अपने एग्जाम के लिए जो बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो हमें क्या करना है, focus all the important points. For example कि अगर आप अपने अपने खुद से स्टडी करते हो ना, तो आपको क्या करना है, तो आपको वही चीज आपको मेन मेन लर्न करनी है, वही उस पर ही आपको स्टडी करना है जो कि आपको लगते हैं कि ये आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां से क्वेश्चन आ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर बात कहूँ तो ब्लू बॉक्सेस से, राइट चैप्टर के बीच में से जो भी आपको इंपॉर्टेंट लगता है आप उसको अंडरलाइन कीजिए, नोट्स बनाइए, कुछ भी कीजिए। तो ये सारे इस तरीके से आप अपने इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो हैं वो आप क्लियर करेंगे, तब जाकर आप एक सही स्ट्रेटेजी बना करके आप अपने सीयूईटी जैसे एग्जाम को क्रैक कर सकते हैं। यूटिलाइज योर क्वालिटी रिसोर्सेज, तो यूटिलाइज योर क्वालिटी रिसोर्सेज में क्या आ जाएगा, use your reference book and online CUET courses. कहने का मतलब ये कि अभी आपको क्या करना है, अभी आपको बुक्स पर, यानी कि आपकी जो क्वालिटी रिसोर्सेज है, रिसोर्सेज का मतलब जहां से आप अपने सीयूईटी जैसे एग्जाम को क्रैक करने के लिए तरह तरह के रिसोर्सेज आप जो है वो उसको कलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल स्टडी के लिए अगर आपको देखो बाहर जाना पड़ रहा है, अगर आप कोचिंग लेते हो कहीं से, ऑफलाइन कोचिंग लेते हो, तो आने जाने में क्यों अपना टाइम वेस्ट करना, तो इससे बेटर है कि घर बैठे टाइम भी सेव करो, ऑनलाइन कोचिंग ले सकते हो, आप ऑनलाइन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। तो ऑनलाइन कोर्सेज में आपको जाने आने में जो जितना टाइम लगता है तो आप उसमें क्या कर सकते हो, आप उसमें अपना टाइम सेव कर सकते हो, ठीक है। तो अपना क्या करना है, आपको अपना टाइम सेव करना है, ठीक है, सेव your time, right. उसके बाद आपके पास जो बुक्स वगैरह होंगी, तो अभी हमारे पास एनसीईआरटी को पढ़ने के लिए इतने बड़े बड़े पेजेस के चैप्टर्स होते हैं, इतने इतने जो मैक्सिमम जो पेजेस होते हैं थर्टी थर्टी फाइव नंबर्स के पेजेस होते हैं, जिसमें आपका एक चैप्टर कंप्लीट होता है। अब वो चैप्टर्स में से हमें सब कुछ नहीं पढ़ना है, उसमें से वही मेन मेन चीजें पढ़नी है जो हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, रेफरेंस बुक को जो है वो प्रेफर कर सकते हैं। रेफरेंस बुक का मतलब है कि ऐसी बुक जिससे कि हमारे पूरे चैप्टर को बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में लिखा हो, कुछ ऐसा माइंड मैप उसमें हो या फिर कुछ ऐसे टॉपिक्स दिए हो, इंपॉर्टेंट टॉपिक्स, जो वही टॉपिक से हमारे एग्जाम में क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इसको क्या कहेंगे आप, इसको रेफरेंस बुक कहेंगे, ठीक है। तो आप रेफरेंस बुक की सहायता ले सकते हैं, हेल्प ले सकते हैं और सीयूईटी के ऑनलाइन कोर्सेज से आप अपने अपने टाइम को सेव कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करें तो कि रिवाइज वाइजली, आपको अपने जो भी चैप्टर्स वगैरह उसको बहुत ही एक एक वाइजली आपको रिवीजन करनी है, यानी कि बहुत ही बुद्धिमानी से आपको अपनी जो है वो सारी के सारी कहते हैं ना इंद्रिया खोल करके अपनी जो है प्रिपरेशन को स्टार्ट कर देना है। तो कहने का मतलब ये कि focusing on the key concept of formulas and the important facts. तो अगर मैं बात करूं यहाँ पर किसी भी सब्जेक्ट की बात करूं, तो चाहे वो आर्ट्स का है, कॉमर्स का है या साइंस का है, तो अब इस टाइम में उसको क्या करना है, जैसे अगर मैं बात करूं मैथ्स से बात करूं या फिर आपके जो केमिस्ट्री में या फिजिक्स में जो भी जो भी फॉर्मूले होते हैं कहीं कहीं पर आते हैं, तो अभी आपको सिर्फ फॉर्मूलाज रिवाइज करने हैं, इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, जैसे अगर, अगर आपके जीटी इंग्लिश जीटी वगैरह है तो उसमें करंट अफेयर्स है, कौन कौन से फैक्ट है, जीएस है, है ना, तो उस पर आपको फोकस करना है ताकि उन फैक्ट से जो क्वेश्चन आए ताकि वो आपके ठीक हो सके। नेक्स्ट कहता है क्रिएट द कंसाइज नोट्स और द फ्लैश कार्ड। बच्चे फ्लैश कार्ड्स होते हैं ना बच्चे, बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इस इतने बड़े बड़े चैप्टर्स को बहुत ही कंसाइज वे में हम क्या कर सकते हैं, माइंड मैप के थ्रू, फ्लैश कार्ड्स के थ्रू बहुत अच्छे से समझ सकते हैं, जिससे हमारा टाइम सेव भी होगा, एक्यूरेसी भी आएगी और स्पीड भी बढ़ेगी, राइट बच्चे। तो ये क्या करना है आपको, क्विक रिवीजन के लिए क्या करना है, क्विक रिवीजन के लिए आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पर ध्यान देना है, कुछ फार्मूले जहां जहां जिस भी सब्जेक्ट में फार्मूलेज वगैरह होते हैं, की पॉइंट्स होते हैं, आपको उन पर फोकस करना है। नेक्स्ट होता है बहुत ही कंसाइज वे में अपने नोट्स क्रिएट करने हैं। नोट्स आपको जो है वो पढ़ाई के दौरान बनाने होते हैं, राइट। अब इसमें क्या आ जाएगा, ये सारी क्विक रिवीजन के लिए इस तरीके से ये नोट्स बनाए जाते हैं, राइट बच्चे। तो नोट्स बनाते टाइम ना आपको पूरा पूरा चैप्टर नहीं लिखना होता, बस बहुत ही छोटे मैनर में उसको करना होता है और साथ साथ में आपको नोट्स बनाते रहने ताकि अपने टाइम पर क्या कर सको, आप रिवीजन अच्छे से कर सको। कीप योरसेल्फ अपडेटेड। अब कोई भी एग्जाम होता है उससे रिलेटेड काफी सारी इंफॉर्मेशन आती रहती हैं, अपडेशंस आती रहती हैं, नोटिफिकेशंस आती रहती हैं, तो उसके लिए आपको एग्जाम के लिए अपडेट रहना पड़ता है कि अब कौन सी नोटिफिकेशन आई, क्या हमारे एग्जाम में कोई चेंजेस तो नहीं हुए हैं, डेट एक्सटेंड हो गई है, रिड्यूस हो गई है, कब फॉर्म निकला, कब सबमिट करना, क्या चीज हो रही है, तो इसके लिए आपको अपडेट रहना होता है, राइट। इस बार क्वेश्चन पेपर का पैटर्न चेंज कर दिया गया है, तो exam related news and the notification, current affairs etcetera, तो ये सारी चीजें आपको क्या करनी है, अपडेट करनी है। अब बच्चे अगर आप चाहते हो कि ये सारी चीजें मुझे मिले, how to prepare and from where, अब ये सारी चीजें आपको मिल सकती है, ये सारी की सारी चीजें आपको कहीं ना कहीं एक ही प्लेटफॉर्म में मिल सकती है, लेकिन कहां, कब और कैसे हम इसकी प्रिपरेशन कर सकते हैं ताकि हम इन थर्टी डेज के अंदर फुल फ्लेज जो है अपने सीयूईटी की प्रिपरेशन कर सके। तो इसके लिए क्या करना है और कहां से करना है, तो इसके लिए आपको क्या करना है, CUET का प्रतिज्ञा 2.0 आपको क्या करना है, ये क्रैश कोर्स है बच्चे, इसमें आपको इंपॉर्टेंट जो टॉपिक्स होते हैं उनके साथ साथ में आपको पीवाईपी किट्स भी दी जा रही है, जिसमें आपके सिलेक्शंस की पूरी पूरी हंड्रेड परसेंट यहाँ पर आपको एक उम्मीद लगा सकते हो, यहाँ पर पूरी तरीके से आपको एक गारंटी दी जाती है कि यहाँ से सिलेक्शन आपका पक्का होने वाला है, क्योंकि इस तरह की स्ट्रेटेजी हम लोग आपको देने वाले हैं जिसके बिहाफ पर आप अपना सीयूईटी का स्कोर बहुत अच्छा कर सकते हो। अब ये सारी चीजें आपको कैसे क्या मिलनी है, प्रतिज्ञा 2.0 के अंदर मिलनी है। मैडम अब ये बता दीजिए इसमें एनरोल कैसे करना है और कैसे क्या चीजें करनी है। तो देखो बच्चे, इसको एनरोल करने के लिए सारी चीजें जितने मैंने बताई है ना कि इंपॉर्टेंट टॉपिक्स आपको क्लियर करने हैं और ये सारी चीजें जितने भी मैंने अपडेट्स वगैरह बताई हैं, कैसे क्या स्टडी प्लान बनाना है, तो ये सारी चीजें आपको अड्डा 24/7 की एप्लीकेशन पर मिलेगा। तो एप्लीकेशन को क्या करना है, आपको डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के बाद आपको यूजी पीजी एंट्रेंस पर क्लिक करना है, then उसके बाद यूजी पर क्लिक करना है, आर्ट्स पर क्लिक करना है। ये आ गया आपका प्रतिज्ञा 2.0, then इस पर क्लिक करना है। अब मैं इसको बैच को परचेज करने के लिए आपको एक कूपन कोड बताऊंगी बच्चे, उस कूपन कोड को लगा देना और यहां पर सारी चीजें आपको जो है वो प्रोवाइड होने लगेगी। कहने का मतलब ये कि अभी वो टाइम है। और एक गुड न्यूज और आपके लिए, गुड न्यूज ये है कि जैसे आप इस प्रतिज्ञा 2.0 को आज ही, आज से तीन दिन, मतलब कि आज, कल और परसों, इन तीन दिन में क्या करोगे, इस कूपन कोड को लगाकर अगर आप इस बैच को अप्लाई करते हो बच्चा, इसको अप्लाई करते हो तो तीन दिन के अंदर अंदर पहले जो तीन दिन में जो बच्चा इस प्रतिज्ञा 2.0 को परचेज कर रहा है उसके लिए प्रतिज्ञा 1.0 फ्री मिलेगा, उनके लिए जीटी इंग्लिश की बुक भी फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी, है ना बच्चे, जीटी इंग्लिश की बुक फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगी। कहने का मतलब ये कि आपको उसके लिए कोई पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी। अब वो बहुत सारे बच्चे बोलेंगे मैडम जीटी इंग्लिश की बुक तो वैसे भी हमें फ्री मिल रही है। नहीं बच्चे, जाकर के देखिएगा जीटी इंग्लिश की जो बुक है उसके लिए अलग से कॉस्ट प्राइस रखी गई है, तो वो जो बुक है वो पहले तीन दिन वाले बच्चों को फ्री ऑफ कॉस्ट दी जा रही है। और प्रतिज्ञा वाले अब ये सोचेंगे कि मैडम ये बैच तो है जो वो आपको ट्वेल्थ से स्टार्ट होने वाला है, लेकिन अगर आपने आज बैच खरीदा है तो कल से ही आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी। क्यों, कैसे? क्योंकि आपको प्रतिज्ञा जो वन पॉइंट वन पॉइंट जीरो है उसकी क्लासेस ऑलरेडी चल रही हैं, तो आप उसमें आकर के क्लासेस कल से अपनी शुरू कर देंगे और जैसे ही प्रतिज्ञा 2.0 आपका शुरू होगा तो आप उसमें रिवीजन कर सकेंगे। कहने का मतलब अब इन तीन दिनों में आप अपने आप को और अच्छे से बूस्ट कर सकते हैं। तो अगर आपको ये तीन दिन मिले हैं तो बच्चे आप इनको गोल्डन चांस को मत यहां पर जाने दीजिए, क्योंकि इन तीन दिनों के अंदर जो भी बच्चा एनरोल करेगा उसको प्रतिज्ञा One point zero free of cost मिलेगा, जीटी इंग्लिश की बुक फ्री मिलेगी, कल से वो क्लासेस अपनी स्टार्ट कर सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, CUET में थर्टी डेज का जो आपको प्लान बताया वो सारा का सारा प्लान जो है वो हम प्रतिज्ञा टू पॉइंट ओ में यहाँ पर फॉलो करने वाले हैं। जल्दी से जाइए, इस कूपन कोड को लगाइए और मेरे साथ, मेरे साथ क्या, मोइन सर आपको पॉलिटी पढ़ाएंगे, मैं आपको हिस्ट्री पढ़ाऊंगी, और जो ज्योग्राफी वाले सर हैं यशवर्धन सर, जयवर्धन सर जो भी हैं, तो उनको क्या करना है, आ, हर्षवर्धन सर, तो वो आपको क्या पढ़ाएंगे, ज्योग्राफी पढ़ाएंगे, और लीगल स्टडीज, इंग्लिश है, जीटी है, ये सारे सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे। और बच्चे जल्दी से जाइए, इन तीन दिनों में जो भी बच्चा एनरोल करेगा तो वाकई में वो बहुत कुछ पा लेगा, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में जो कि होगा हमारा प्रतिज्ञा टू पॉइंट ओ का। जल्दी से जाएंगे, आज ही इसको परचेज करेंगे। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye to all and जय हिंद।